दोस्तों बात करें तो यहां पर मेरे पास है Samsung Galaxy F41 स्मार्टफोन देखा है तो पिछले 10 दिन से मैं इसे यूज कर रहा हूँ और जब यह लाँच हुआ था तो मेरे को लाँच करने की ज़रूरत किया है Samsung को, मार्केट में अल्रेडी M21 तो मौझूद है तो मेरे को लगए थोड़ा सा confusion हो गया है लेकिन जब इसे use किया है confusion थोड़ा सा clear हो गया और काफी सारे answer मिल गए कि exactly इसके launch करने के पीछे का reason क्या है और क्यों इस smartphone को लेना चाहिए over other similar price में आपको जो Samsung का जैसे M21 मिलता है तो यहाँ पर क्या advantage मिल रहा है तो चलिए आज इस वीडियो में इसी के बाहर में बात करते हैं और वीडियो कर आप लोग को पसंद है तो definitely like करो चैनल को subscribe करो लेकिन सबसे पहले बात करें ना इसको launch करने के पीछे का एक जो main reason मेरे को लगा ना वो था इसका camera अब सीधी बात या इस phone का camera मैंने जब चला आना तो इस price point के हिसाब से मेरे को काफी अच्छे और amazing results देखने को मिले एक example लेता हूं 64 Megapixel का Samsung का GW1 जो image sensor है वो आपको देखने को मिलता है default में 16 Megapixel की images लेता है 64 में आप इसमें images ले सकते हो दूसरा camera 8 Megapixel का ultra wide angle lens फिर 5 Megapixel का depth sensor देखने को मिलता है triple camera setup इसमें देखने को मिलता है images की quality आप खुद देखिए काफी बढ़िया देखने को मिलती काफी अच्छी dynamic range है colors जो देखा जाया अगर हम price point consider करें वो भी काफी बढ़िया अगर price point के बार में बात करें 16999 ऑफिशल प्राइस है लेकिं बिग बिलियन डिल में 1500 रुपे का discount है 15,499 का मिल रहा है 1000 रुपे के around 1000 या 1500 के around का जो SBI का जो card offer है तो around 14,000 रुपी में आपको मिल सकता है इसके साथ ही अगर बात करें तो जो smart upgrade program होता है flip card का अगर उसके अंदर आप लेते हैं तो effective price 10,000 हो जाता है और उस हिसाब से देखा तो काफी अच्छी deal हो जाता है इवन बात करें अगर 14,500 की range में भी अगर फोन मिल रहा है और उस prime phone के हिसाब से करें मैं इसके camera को दूसरे phone से compare करूँ जिनकी की मतला वो 14,000 और 15,000 आती है उनके comparison में काफी अच्छी image quality निकाल देता है इवन इसमें क्या हुआता है कुछ दिन पहले मुझे इसमें एक software update भी देखने को मिलाता है जिससे ही हुआता है कि इसके अंदर ना आपको जो 1 UI 2.1 होता है वो देखने को मिला अपडेट से साथ साथ कैमरा में single tick का feature night hyperlapse का feature देखने को मिला तो definitely देखा जाए तो image quality अगर किसको preference है और किसको काफी अची photograph लेंगे definitely इस phone को consider कर सकता है especially camera के front में camera में यहां पर seriously अच्छा काम किया गया अगर में 15,000 के below price point पर से compare करता हूं तो वीडियो recording में बात करें 4K video 30 fps में 1080p video 30 fps में record करने के capable है selfie camera के बार में बात करें तो यहां पर आपको 32 megapixel का single selfie camera देखने को मलता है आगे इसके बार में एक बात बता देना चाता हूं 32 megapixel का जो selfie camera है यह default में 8 megapixel में selfie लेता है यानि कि pixel भी निग करके 8 megapixel में इसके साथ है अगर इसमें आप अल्ट्रावाइड वाला option है वो यूज करते है तो आप यह 12 megapixel में जो सेल्फी होती है वो ले सकते है जो जिसे हम गुरुफी कहते है वो और सामने का जो camera वो फिक्स फोकास है और हां 32 megapixel में सेल्फी लेने का option है ना वो भी यह देखने का बलता है और सिर्फ बात यह खतम नियों जाती इसके साथ एक और एकली चीज जो इस फोन के काफी एक्साइटिंग फीचर ना वो है इसकी बैटरी आपको दूसरे फोंस में जहां तक 5000 एमेच पर मैक्स आउट हो जाते यह 6000 एमेच की बैटरी पर जाता है जो कि काफी अची चीज है लेकिन 6000 एमेच के बैटरी होने के बावजूद भी जो फोन का जो वेट है ना वो लेस द ना दिया जाता है लेकिन यहां पर 6000 एमेच की बैटरी और लग रहा है कि सैमसंग के लिए ना अब 6000 की बैटरी है ना वो बहुत ही जादा कॉमन हो गई जबकि जहां जो दूसरी कंपनी है ना जैसे गर हम बात करें पोको अगेरा की तो वहां पर क्या हो या कि 6000 एमेच की ब और निंग गुरिला ग्लास 3 की यहां पर आपको एमोलेड डिस्पले देखने को मिलता है इसके साथ ही अगर हम बात करें तो और डिस्पले की क्वालिटी काफी जबर जस्ते यानि कि सूपर एमोलेड डिस्पले कलर्स अच्छे देगा डीप्लेक्स देगा और एक अच्छ क्वालिटी का अगर एमोलेड डिस्पले यूज करें कशी क्वालिटी के डिस्पलेड तो और यहां पर देखा जा तो सैंसंग ने काफी अच्छा खुदका बनाया होए और तो आर बात यह बी कि यहां पर जो color से वो काफी अच्छे देखने को मिलते हैं काफी सारे लोग का सवाल था maximum peak brightness किती है तो इसके अंदर जो maximum peak brightness देखने को मिल रही है वो आपको देखने को मिल रही है 420 nits की तो all and all बात की जा किसे को डिस्प्ले के लिए phone लेना है बैटरी के लिए लेना है या फिर camera के लिए phone लेना है definitely इसे ले सकता है लेकिर इसके आगे चलके बात कर इसके और दूसरी चीज़ों के बारे में जैसकि Samsung ने इसमें One UI 2.1 का update दे दिया Android 10 पे चलता है तो One UI 2.1 का जो general features होते हैं वो देखने को मिलते हैं जैसे बात कर तो यहाँ पर आपको always on display भी देखने को मिलता है और तो जो smart pop view वाले features होते हैं जो आपको देखने को मिलते हैं दूसरे Samsung के phone गेंस में floating window अगर आ जाते हैं तो वो सारी चीज़े देखने को मिलती है लेकिन जो एक चीज़ यहाँ पर missing है ना Glossy Plastic यानि की Glastic है इसे हम Glossy Plastic कह सकते हैं और definitely Plastic है Polycar Arminate Scratches वगर आ सकते हैं तो मेरा suggestion है कि box के अंदर आपको कोई भी cover case होता है वो देखने को नहीं मिलता है तो आप लोग से मेरी request है अगर इस phone को कोई purchase करने वाला है ना तो definitely एक जो cover होता है जो case होता है वो भी उसे ले ले क्योंकि वहाँ पर उसे अच्छी protection मिल जाएगी और आगे की तरफ कोई screen guard होता है वो भी उसे लगा ले और इसी के साथ ही phone के अंदर बात करतो यहां पर आपको 6GB की LPDDR4 XRAM देखने को मिलती है जो base version आता है उसका यहां तक कि इसके अंदर आपको 120GB की UFS 2.1 storage है triple SIM slot है dual SIM प्लस memory card इस प्रिस में add कर सकते है और जिसमें processor यूज किया न वो किया Exynos का 9.611 अब 9.611 देखा तो 9.610 की Cooper का एक upgraded version है 9.611 मैं कहूंगा कि थोड़ा सा पुराना होगा Samsung ने से थोड़ा से जादा यूज कर दिया है लेकिन हाल फिलाल मैंने इस processor का यूज करके देखा after software update phone जो है वो stable होके अगर आप नॉर्मली एक आद एप्स यूज करते हो कुछ एप्स यूज करते हो है heavy multitasking या फिर heavy apps या heavy gaming नहीं करनी है न यह processor day to day tax चला सकता है इसमें कोई problem नहीं आने वाली battery अच्छी है display अच्छा है camera अच्छा है RAM भी fast है storage भी अच्छा है तो वहाँ पे देखा है तो वहाँ पे compensation हो रहा है लेकिन अगर exynos 9611 की जगे कोई snapdragon कोई दूसर प्रोसेसर यूज किया जाता है even 662 ए 665 भी यूज किया जाता है वह भी काफी अच्छी चीज रहती मेरे को लगता है कि यहाँ थोड़ा से जाधा extend कर दिया और 9611 को overuse कर चुग है लोग तो देखा तो 9611 के बारे मेरे यह कोई thoughts से all and all बात करें तो फोन अगर किसी को गर balance तरीके से use करना है day to day task अच्छी तरीके से करना है किसी को गर heavy gaming नहीं करना है वह सारी तीज़ यहाँ कर लेगा यहाँ पे lag वगड़ा कि ऐसे कोई बड़ी problem नहीं आने वाली मिलते हैं यह काफी सारे लोगों ने मेरे को message करते कि हमने फोन में update कर रहा तो यहाँ पे बग्स आ गए यहाँ पर फ्री एक्स्पिरियंस देखने को मिल रहा है तो यह बात हो जाती है तो all in of अगर आप लोगों को interest इस phone को लेने में तो definitely big billion disc चालू है आज के समय में वहाँ पर जाके आप इस phone को purchase कर सकते है 1500 रुपए का flat discount पल रहा है SBI card पर offer मिल रहा है इसके साथी smart upgrade program के साथ यह काफ एची value for money हो जाता है तो लिंक जो एनस कमें description में दे दूँगा प्लीज जाके आप एक बार चेक आउट करें और all in all देखें तो किसको अगर heavy gaming वगेरा नहीं करनी और किसको बड़ी battery बड़ी आ camera चाहिए बड़ी डिस्प्ले चाहिए below 15 thousand price point में जो market में और कोई नहीं दे रहा डेफिनिटली f41 एक काफी इची choice हो जाता है तो यह था मेरा कुछ opinion कुछ reviews जो मैं आपसे कहना चाहता था 10 दिन तक इस phone को चला है मैंने use किया तो उसके बारे में आपसे share करना चाहता था कुछ opinions वैसे मेरा आप लोगों से एक सवाल है आप लोगों को galaxy of 41 कैसा लगा आप लोग क्या सोच तो प्लीज यह बात मुझे नीचे कमेंट बता ना भूला वीडियो अगर पसंद आ है तो लाइक कर लेना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना थेंकियो अपका वीडियो देखने के लिए मैं आप सम्में तो नेक्स वीडियो के अंदर गुर्वाइ